आपने देखा था थोड़े दिर पहले, लेकिन चलिए बता देते इसको, चलिए देख लेते हैं, let fx1 बराबर, fx2, x1 x2 belongs to its domain, याने कि r, चलिए तो यहां पे क्या हो जाएगा? x1 का square x2 का square square हाना जी square और square हटेगा या square उधर root में जागा तो क्या होगा यहाँ पे तो यहाँ पे अगर square root में जागा तो plus minus लगेगा न क्योंकि real number के लिए कह रहा है चलिए तो plus minus x2 therefore f is not 1 1 f क्या है आपका 1 1 नहीं है चलिए अंटू के लिए चेक करते हैं let y बराबर fx यानि कि y बराबर हो जागा x square या से x का value आजाएगा root अंडर y अच्छा इसके real value मिलने के लिए y के value 0 और 0 से बड़ा होना चाहिए तो इसका real value नहीं मिलेगा कब जब y यानि कि जब y belong करेगा किसी real negative number से अगर negative number आजागा तो इसका value real होगा क्योंकि नहीं होगा क्योंकि root के अंदर negative यानि कि imaginary number हो जाते है न तो अगर y के value अगर हमनों कोई negative real number ले लेंगे तो इसका value real नहीं होगा real number से belong नहीं करेगा therefore f is not unto यानि कि नहीं function 11 है और नहीं अंटू है क्लियर हो गया अगला देखते है question number इसका